नमस्कार, आप सभी का स्वागत है। आप देख रहे हैं News 24 और मैं हूं आपके साथ अंजलि आनंद। जम्मू कश्मीर के राजौरी में बीते 48 घंटे से ज्यादा आतंकियों और सुरक्षा बलों के बीच एनकाउंटर जारी है। कालाकोट इलाके के जंगलों में दो से तीन आतंकियों के छिपे होने की खबर है। भारतीय सेना, सीआरपीएफ और जम्मू कश्मीर पुलिस के जवान ऑपरेशन में लगे हुए हैं। इलाके को घेर लिया गया है। सर्च ऑपरेशन में ड्रोन की भी मदद ली जा रही है। बता दें कि ऑपरेशन के दौरान दो जवान घायल हो गए हैं। तो आज भी ऑपरेशन जारी है और कल की तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं। 48 घंटे से ऑपरेशन ऑल आउट जारी है। ड्रोन का भी इस्तेमाल किया जा रहा है। आपको बता दें कि पूरी कोशिश की जा रही है कि पूरा ऑपरेशन ऑल आउट किया जाए। बड़ी खबर, 48 घंटे से ये मुठभेड़ जारी है और आज की तस्वीरें भी आपको दिखा रहे हैं। आज देख सकते हैं आप तस्वीरों में कि आज भी ऑपरेशन जारी है।
सुबह सूरज की पहली किरण के साथ एक बार फिर सुरक्षा बलों का आतंक के खिलाफ महा ऑपरेशन शुरू हो चुका है। हम इस समय मौजूद हैं कालाकोट के उन घने जंगलों में, जिन घने जंगलों में मौजूद है पाकिस्तान द्वारा पाले गए आतंकी और लगातार आतंकियों सुरक्षा बलों के बीच मुठभेड़ चल रही है। सुबह सूरज की पहली किरण के साथ आप देखिए कि कैसे ये हमारे बहादुर जवान जो हैं जंगल के चप्पे चप्पे पे मौजूद हैं। पूरे जंगल को कॉर्डन किया हुआ है ताकि आतंकियों की संख्या चाहे कितनी भी क्यों ना हो, चुन चुन कर तमाम आतंकियों को जहन्नुम पहुंचाया जाए। ये वही जगह है जिस जगह पर आतंकियों सुरक्षा बलों के बीच मुठभेड़ शुरू हुई थी। इस मुठभेड़ के दौरान भारतीय सेना के दो बहादुर जवान जो हैं वो जख्मी हुए थे और आप देखिए कि कैसे जम्मू कश्मीर पुलिस के स्पेशल ऑपरेशन ग्रुप के जवान, भारतीय सेना के जवान और सीआरपीएफ के जवान चारों तरफ से इस घने जंगल को कॉर्डन किए हुए हैं। मकसद इनका यही है कि तमाम आतंकियों को जो इन घने जंगलों के बीचों बीच बने हाइडआउट्स में मौजूद हैं, छिपे हुए हैं, उन तमाम आतंकियों को जहन्नुम पहुंचाया जाए। इस घने जंगल में सबसे बड़ी चुनौती है, सबसे बड़ा चैलेंज है घना जंगल, क्योंकि आप देखिए यहां से चंद मीटर आगे देख पाना भी बेहद ज्यादा मुश्किल है। ड्रोन कैमरे की मदद ली जा रही है। मकसद यही है कि आतंकियों की एग्जैक्ट लोकेशन का पता लग सके। ये आप देखिए घने जंगल का इलाका है। आपको बता दें कि बीते 60 दिनों की बात की जाए, राजौरी, पुंछ और रियासी जिले में अभी तक सुरक्षा बलों ने 20 आतंकियों को ढेर किया है। लगातार सीमा पार से पाकिस्तान ऐसी कोशिश कर रहा है कि बर्फबारी से ठीक पहले सैकड़ों की तादाद में आतंकी जो लॉन्चिंग पैड में मौजूद हैं उन्हें भारतीय सीमा में घुसपैठ करवाई जा सके। आप देखिए कि कैसे हमारे बहादुर जवान बेहद ज्यादा अलर्ट हैं और हमारे बहादुर जवानों का यही मकसद है उन तमाम आतंकियों को चुन चुन कर मौत के घाट उतारा जाए जो इन घने जंगलों में मौजूद हो सकते हैं। कैमरामैन पवन के साथ पंकज शर्मा, News 24, कालाकोट, राजौरी। News 24 मौजूद है 8500 फीट से भी अधिक की ऊंचाई पर।
और आज हम हिस्सा बने हैं भारतीय सेना के उन बहादुर जवानों का जो इस सबसे ऊंचाई वाले क्षेत्र में चौबीसों घंटे अलर्ट रहते हैं। यहाँ पर कड़ाके की ठंड है, घना कोहरा है और सर्दियों में पारा जाता है माइनस बीस डिग्री से भी नीचे। और ये जो इलाका है, जिस जगह पर जवान जो है निचले इलाके पर नजर रखते हैं, यहाँ पर आतंकी जो है उनकी मूवमेंट कई बार नोटिस की जाती है। और घने जंगल का इलाका है, ये वो इलाका है जिसे कहा जाता है मुगल रोड। मुगल रोड आतंकियों के घुसपैठ का पारंपरिक रूट कहा जाता है। आतंकी जब एलओसी से घुसपैठ करते हैं, इसी रास्ते से होते हुए जाते हैं कश्मीर घाटी और वहां पर अपने नापाक मंसूबों को अंजाम देते हैं। लेकिन आप देखिए कि ये जो जवान है, इनकी संख्या में बेहद ज्यादा इजाफा किया गया है। जवान जो हैं अत्याधुनिक उपकरणों से लैस हैं, अत्याधुनिक हथियारों से लैस हैं और इनकी निगाहें हर समय जो है वो निचले इलाके में रहती हैं, ताकि अगर इन्हें कोई आतंकी दिखता है, एक गोली से उस आतंकी का काम तमाम कर देंगे। आप देखिए कि यही वो बहादुर जवान है जिनकी वजह से हम सुरक्षित हैं, हमारी सीमा सुरक्षित है और इन बहादुर जवानों के होते हुए हमारी सरहद पर कोई आतंकी तो क्या कोई परिंदा भी पर नहीं मार पाएगा। कैमरामैन पवन के साथ Pankaj Sharma, news 24 Mughal road. News 24 पहुंचा है 8500 फीट की ऊंचाई पर। आज हम हिस्सा बने हैं भारतीय सेना के जवानों की पेट्रोलिंग पार्टी का। ये वो बहादुर जवान है जो देश की आन बान और शान को बनाए रखने के लिए चौबीसों घंटे हमारी सरहद की रक्षा करते हैं और यही वो जवान है जिनकी वजह से हम सुरक्षित हैं, हमारी सीमा सुरक्षित है। आप इन जवानों को देखिए, ये जवान इस समय पेट्रोलिंग कर रहे हैं घने जंगलों के बीचों बीच, बिल्कुल ही ग्राउंड जीरो पर। यह है मुगल रोड का इलाका। मुगल रोड वो इलाका है जो आतंकियों का पारंपरिक रूट रहा है। नियंत्रण रेखा से घुसपैठ करने के बाद आतंकी जो है इन रास्तों से होते हुए कश्मीर घाटी दाखिल होते हैं। और आप देखिए यहाँ पर जो जवान है उनकी संख्या में बेहद ज्यादा इजाफा किया गया है, क्योंकि इस समय बेहद ज्यादा जो हालात हैं वो तनावपूर्ण बने हुए हैं, क्योंकि दुश्मन यानी पाकिस्तान लगातार ये कोशिश कर रहा है कि आतंकियों की ज्यादा संख्या में घुसपैठ करवाई जा सके, ताकि ये आतंकी जम्मू कश्मीर में बड़े आतंकी हमले को अंजाम दे सके। सबसे पहले इस इलाके को आप देखिए, ये देखिए दूसरी तरफ आपको ड्रोन दिखेगा। ड्रोन से भी जो है इस इलाके पर बारीकी से नजर रखी जा रही है, क्योंकि जो इलाका है घने जंगल का इलाका है। यहाँ पर सबसे बड़ी चुनौती होती है घना जंगल और मौसम। यहाँ पर जो पारा है सर्दियों में माइनस बीस डिग्री से भी नीचे चला जाता है और गर्मियों में भी बेहद ज्यादा ठंड होती है और कोहरा जो है हर समय यहाँ पर दिखाई देता है। सामने पहाड़ों पर आप देखिए, पूरी तरह से आपको यहाँ पर कोहरे से ढके हुए पहाड़ दिखेंगे। और आप जवानों को देखिए, जवान जो हैं वो बेहद ज्यादा अलर्ट हैं।
और ये जवान जो हैं जब यहाँ पर पेट्रोलिंग करते हैं, सर्च करते हैं, इनका यही मकसद होता है कि अगर पाकिस्तान द्वारा पाले गए आतंकी इस इलाके में मौजूद हो तो चुन चुन कर उन आतंकियों को जो है वो ढेर किया जाए। अगर इन जवानों को शक होता है तो पूरी जो ये पार्टी है अलर्ट हो जाती है। और आप देखिए घने जंगल का इलाका है, बेहद यहाँ पर जो चुनौती है वो कदम कदम पर है और यहाँ पर किसी भी समय इन बहादुर जवानों का सामना आतंकियों से हो सकता है और ये जो है पूरी तरह से अलर्ट हो जाएंगे। मकसद इन जवानों का यही होता है कि पाकिस्तान जो है अपने नापाक मंसूबों में कामयाब ना हो पाए। पूरी तरह से जवान जो है अलर्ट है। ये देखिए इशारा यहाँ पर किया गया है, ये देखिए इन्हें कोई यहाँ पर लगता है कोई हरकत दिखी है, कोई मूवमेंट दिखी है, पूरी तरह से जवान है अलर्ट हो गए हैं सारे जवान, क्योंकि हमें भी इशारा किया जा रहा है कि आप बैठ जाइए और आप तमाम जवानों को देखिए, क्योंकि यहाँ पर जैसे हम बता रहे थे कि चुनौती जो है वो कदम कदम पर होती है। इलाका जो है, क्योंकि इस इलाके में ऐसा हो सकता है, सूत्रों से जानकारी मिली है कि आतंकियों की मौजूदगी हो सकती है और उसी की आशंका के चलते जवान है लगातार पेट्रोलिंग करते हैं, कॉर्डन सर्च ऑपरेशन करते हैं। आप देखिए तमाम जवान जो है पोजीशन संभाले हुए हैं और किसी भी समय ये जो है इन जवानों का सामना हो सकता है पाकिस्तान द्वारा पाले गए आतंकियों से। लेकिन चुन चुन कर ये बहादुर जवान जो है हर एक आतंकी को ढेर करते हैं और यही वो बहादुर जवान है जो दुश्मन को यानी पाकिस्तान को अपने किसी भी नापाक मंसूबों में कामयाब नहीं होने देते हैं। कैमरामैन पवन के साथ पंकज शर्मा, News 24, मुगल रोड। घने जंगलों के बीचों बीच भारतीय सेना कैसे आतंकियों के खिलाफ ऑपरेशन को अंजाम देती है। रात का समय होता है, सबसे ज्यादा खतरा होता है घने जंगल, और यहां पर क्योंकि रात के समय चंद मीटर दूर देख पाना भी बेहद ज्यादा मुश्किल होता है, क्योंकि इन इलाकों में कोहरा भी बेहद ज्यादा होता है। लेकिन आप देखिए कैसे ये सेना के वो बहादुर जवान हैं जो इस घने जंगल के चारों तरफ फैले होते हैं और चारों तरफ से कॉर्डन किया होता है। ये होता है जब इन्हें इस बात की सूचना मिलती है कि इस इलाके में आतंकियों की मौजूदगी है। उसके बाद ये जवान जो हैं चारों तरफ से जंगल को घेरते हैं और सुबह सूरज की पहली किरण के साथ एक बार फिर जवान जो है लगातार आगे बढ़ते जाएंगे। रात का समय होता है, इसलिए ऑपरेशन जो है उसमें सबसे बड़ी दिक्कत होती है अंधेरा, और कदम कदम पर खतरा हो सकता है, क्योंकि पाकिस्तान द्वारा पाले गए आतंकी किस जगह पर हैं इस बात की कोई जानकारी नहीं होती है। लेकिन अगर रात के समय में भी इन बहादुर जवानों को यह पता चलता है कि आतंकियों की एग्जैक्ट लोकेशन क्या है, तो ये जवान जो हैं अपनी जान की परवाह नहीं करते, बल्कि टूट पड़ते हैं आतंकियों का काल बनकर। कैमरामैन पवन के साथ पंकज शर्मा, News 24, पुंछ।
रुकते हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए। ब्रेक के बाद भी खबरों का सिलसिला लगातार जारी है।